हम लोग श्रीमद् भागवतम के तीसरे स्कंद के छठे अध्याय के तीसरे और चौथे श्लोक को देखेंगे। दूसरे में हमने ये सुना था, काल संज्ञाम तदा देवीं बिभ्रत शक्तिरुक्रमः त्रयोविंशति तत्वानां गणम युगपदाभिशत। काली नामक उस समय काली नामक देवी को धारण, अपनी शक्ति को धारण करके उरुक्रम भगवान श्री कृष्ण भगवान ने त्रयोविंशति तत्वानां गणम, तेईस तत्वों के समूह में युगपद आविशद, एक साथ प्रवेश किया। तब एक साथ प्रवेश किया तो फिर क्या हुआ, इसको यहाँ पे वह सुनते हैं, तीसरे अध्याय में, तीसरे श्लोक में सुन रहे हैं मेरे पीछे। सोनु प्रविष्टो भगवान चेष्टा रूपेण तम गणम।
सोनु प्रविष्टो भगवांश्चेष्टारूपेण तं गणं।
भिन्नं संयोजयामास सुप्त कर्म प्रबोधयन्।
भिन्नं संयोजयामास सुप्तं कर्म प्रबोधयन्।
सोनु प्रविष्टो भगवांश्चेष्टा रूपेण तम गणम।
सोनुप्रविष्टो भगवांश्चेष्टारूपेण तं गणं।
भिन्नं संयोजयामास सुप्तं कर्म प्रबोधयन्।
भिन्नं संयोजयामास सुप्तं कर्म प्रबोधयन्।
सोनु सोनु प्रविष्टो भगवांश्चेष्टा रूपेण तं गणम।
सोनुप्रविष्टो भगवांश्चेष्टारूपेण तं गणं।
भिन्नं संयोजयामास सुप्तं कर्म प्रबोधयन्।
भिन्नं संयोजयामास सुप्तं कर्म प्रबोधयन्।
सोनु प्रविष्ट भगवांश्चेष्टा रूपेण तं गणम।
सोनुप्रविष्ट भगवांश्चेष्टारूपेण तं गणं।
भिन्नं संयोजयामास सुप्तं कर्म प्रबोधयन्।
भिन्नं संयोजयामास सुप्तं कर्म प्रबोधयन्।
सोनु प्रविष्ट भगवांश्चेष्टा रूपेण तं गणम।
सोनुप्रविष्ट भगवांश्चेष्टारूपेण तं गणं।
भिन्नं संयोजयामास सुप्तं कर्म प्रबोधयन्।
भिन्नं संयोजयामास सुप्तं कर्म प्रबोधयन्।
हम्म?
सोनुप्रविष्ट भगवांश्चेष्टारूपेण तं गणं।
सोनु प्रविष्ट भगवांश्चेष्टा रूपेण तं गणम।
भिन्नं संयोजयामास सुप्तं कर्म प्रबोधयन्।
भिन्नं संयोजयामास सुप्तं कर्म प्रयोजयन्। सॉरी, प्रबोधयन, प्रबोधयन प्रयोजन नहीं। इस तरह जब भगवान अपनी शक्ति से तत्वों के भीतर प्रविष्ट हो गए तो सारे जीव प्रबुद्ध होकर विभिन्न कार्यों में उसी तरह लग गए जिस तरह कोई व्यक्ति निद्रा से जगकर अपने कार्य में लग जाता है। चेष्टा रूपेण अपने प्रयास काली के रूप में क्रिया शक्ति द्वारा।
काली दुर्गा देवी को कहा गया है तो देवताओं ने दो शक्तियों की डिमांड करी थी, ज्ञान शक्ति और क्रिया शक्ति। तो यहाँ पे क्रिया शक्ति को भगवान की चेष्टा रूप यानी क्रिया शक्ति, उसके द्वारा तम गणम उन समस्त तत्वों में यानी महतत्वादि पंचभूत पंचतन मात्राओं मतलब कि शब्द आदि रूप, उन सभी तेईस तत्वों के समूह में भगवान अनुप्रविष्ट इस तरह बाद में प्रवेश करते हुए, यानी पहले काली शक्ति प्रवेश करती है यानी दुर्गा देवी, और उसके बाद भगवान परमात्मा के रूप में प्रवेश करते हैं, इसलिए अनु शब्द यहाँ पे है। सुप्तम कर्म प्रबोधयन, अप्रकट उनकी क्रियाओं को प्रकाशित करके। इसका मतलब क्या है? देखिए, इस जगत में व्यक्ति कार्य करता हुआ दिखता है, लेकिन हम सभी लोग अपने पिछले जन्मों के कार्यों को, या मतलब मृत्यु के पहले की बात करूं तो, तो जो कार्यों के किए हैं उसको जब हम दोबारा जन्म प्राप्त करते हैं, भगवान उनको उन कर्मों के अनुसार जो हमको इस बार करना है फिर वह प्रकट कर देते हैं। जैसे कोई व्यक्ति सो रहा होता है तो सोने से पहले जो क्रिया कर रहा होता है या भाषा बोल रहा होता है, वो सोने के बाद उठने के बाद नई भाषा नहीं बोलने लगता है। आज मैं हिंदी बोल रहा हूँ तो सुबह उठ के ही बोलूँगा पानी लाओ। पॉइंट इज कि हिंदी ही बोलूँगा, जो आज कर रहे हैं वही सोकर उठने के बाद करेंगे। तो ये कौन इंश्योर करता है, करता है कि मैं सुबह कल सुबह उठ करके व्हाटएवर चाइनीज नहीं बोलने लग जाऊंगा? भगवान सुनिश्चित करते हैं। तो जैसे ये एक नींद के समय होता है, ऐसे ही ये मृत्यु के समय भी होता है। मृत्यु को के बाद कुछ महीनों तक व्यक्ति सोता रहता है, सुप्तावस्था में रहता है और उसके बाद फिर देह प्राप्त कर लेता है। और ऐसे ही महाप्रलय के समय भी होता है। तो इसलिए कह रहे हैं कर्मों को प्रबोधयन, प्रकाशित की, यानी कि सुप्तम कर्म प्रबोधन, जो उनके कर्म सुप्तावस्था में थे, अर्थात जो अदृष्ट था। अदृष्ट का मतलब होता है जिसको देखते नहीं हो आप। इस जीवन में, हमारे जीवन में सुख और दुख आता है। कभी प्रश्न हम लोग यह नहीं करते कि आ क्यों रहा है और ये मेरे संग ही क्यों हो रहा है। कभी-कभी दुख आता है तब जरूर प्रश्न करते हैं कि मुझ जैसे सज्जन पुरुष के संग ऐसा क्यों हो रहा है, लेकिन पिछले जन्म में हम क्या दुर्जनता करके आए हैं वह हम नहीं देख पा रहे हैं। इसको कहते हैं अदृष्ट। दृष्ट मतलब देखना और अदृष्ट मतलब जो नहीं दिखता हो। समझ रहे हैं ना बात को? तो भगवान उसको जागृत कराते हैं। ये बड़ी ही बड़ी सुंदर बात है एक्चुअली। हर दिन हमको कुछ जागृत कर्म का डोसेज मिल रहा है। अगर ऐसे कहूं कि हर दिन हमें कर्म गरम करके खिलाया जा रहा है। <laughs> मान लीजिए कि फ्रिज है, फ्रिज में ठंडी वस्तु लोग स्टोर करते हैं, फिर गरम गरम करके खाते हैं। तो जो पहली पकी हुई वस्तु फ्रिज में डाल देते हैं, अब उसके बाद वो ठंडी पड़ जाती है, ठंडी का ठंडी तो खाई ही जाएगी, तो निकाल कर गरम गरम करके परोसा जाता है। और ऐसा लगता है कभी कभी मानो एकदम ताज़ा पकाया हो।
कहने का आशय यह है कि व्यक्ति इस जन्म में सुख या दुख भोग रहा होता है, वह यह नहीं समझ पाता है कि ये केवल इस जन्म का कर्मों का परिणाम नहीं है। अनादिकाल से उसने कितने ही जन्मों में क्या क्या कर्म किए हैं और अब वो पक पक करके या गर्मा गर्म परोसे जा रहे हैं उसको। इसीलिए तो अकस्मात कभी किसी को धन मिल जाता है और कभी कभी किसी का धन चोरी भी हो जाता है। आप बहुत रक्षा करोगे तो भी चोरी हो जाता है और कभी कभी सामान सामान ऐसे रख देंगे फिर भी चोरी नहीं होता, या और भी बहुत सारी बीमारी अकस्मात कोई बीमारी आ जाती है। जैसे आज एक भक्त का जीभ उसके दांत के बीच में आ गई, खून भी निकलने लगा। तो अब मैंने पूछा कि आपकी जीभ आपके दांत के बीच में आ गई, इसके जिम्मेदार मैं हूं ना? तो पहले समझ नहीं पाया ऐसा कैसे हो सकता है <laughs> ऐसे कैसे हो सकता है, मेरी जीभ मेरे दांतों के बीच में आएगी तो आपका दायित्व कैसे हो सकता है? लेकिन बात यही है, बात यह है कि हमें जीवन में दुख मिलता है वो हमारे ही कर्मों की वजह से होता है, लेकिन उसका दोषारोपण हम दूसरे पे करते हैं। कुछ समझ आ पा रहा हूं मैं? ये जितने भी हम कोई कर्म कर रहे हैं वो सब स्टोर होता है, वो रिकॉर्ड होता है, उसके अनुसार जो फल मिलना है वह आगे भगवान जागृत करके देते हैं। I think this is very clear now. परमात्मा के रूप में भगवान नित्य विद्यमान रहते हैं। तो इस प्रकार से जो बड़ी अच्छी बात है, जैसे मान लीजिए कोई व्यक्ति इस समय जीवन में कुछ गलत कार्य कर रहा है तो वो अगले जन्म में वो देवता नहीं बन जाएगा तुरंत, फिर वो गलत कार्य ही में प्रवृत्त होगा और भगवान उसको इस प्रकार से जागृत कराएंगे। तुमने पिछले जन्म में गलत कार्य किए तो चलो अब इस जन्म में फिर वही कार्य करो। अब इसलिए लोग कह देते हैं कि भगवान सबको पाप और पुण्य में प्रवृत्त करा रहे हैं, लेकिन वस्तुतः भगवान केवल जगा रहे हैं। जो कर्म हमने पहले किए हैं उनको केवल जागृत करके दे रहे हैं, जो संस्कार मन में है उसको जागृत करके दे रहे हैं। तो पॉजिटिव भी होना चाहिए। इस, देख, इस जगत में देखा जाता है कि कुछ लोग गायों की सेवा करते हैं या दान पुण्य करते हैं, तो वो ऐसा आज कर रहे हैं तो पहले भी किए होंगे और आगे भी करते रहेंगे, ये बात है। और सबसे बढ़िया बात तो क्या है, आज आप भक्ति कर रहे हो, मान लो पूरा नहीं भी हुआ, काफ़ी संभावना कि पूरा नहीं हुआ एक जन्म में, तो अगले जन्म में फिर भक्ति करेंगे, फिर अगले जन्म में फिर भक्ति करेंगे। भगवान इसको बार बार जागृत कराते रहेंगे, यहाँ तक कि कर्म को बाईपास करके भी जागृत कराते रहेंगे। इसलिए किसी को भी आपने एक बार भी महामंत्र बुलवाया है, एक बार भी नाम बुलवाया है, बहुत बड़ी कृपा करी है, क्योंकि भक्ति का संस्कार कभी नष्ट नहीं होगा। भगवान उसको फिर से भक्ति में लेके आएंगे। It's very nice. तो हमें शब्द बहुत अच्छा लगा था, सुप्तम कर्म प्रबोधयन। कभी कभी हम लोग जब लोगों से डील करते हैं तो हम लोग उद्विग्न हो जाते हैं, ये व्यक्ति ऐसा क्यों है? अच्छा, ये प्रश्न नहीं करता कि आप ऐसे क्यों हो जैसे हैं, और क्या आप अपने आप को परिवर्तित कर सकते हैं? Please raise hands. एक भी व्यक्ति यहां कोई है जो अपने स्वभाव को चेंज कर ले? किसी की दम नहीं है। तो ये देखने का प्रयास करना चाहिए कि हर व्यक्ति अपने एक स्वभाव को प्राप्त है जो उसके अनादिकाल से उसने बहुत सारे कर्म किए, उसका एक परिणाम है, एक डोज है। अब वैसे ही स्वभाव को लेकर के हमें उस व्यक्ति को नियोजित करना होता है भगवान की सेवा में। Somebody is slow, somebody is fast, somebody कोई बुद्धिमान, सॉरी बुद्धू नहीं, कोई बुद्धू है और कोई बुद्धिमान है, लेकिन सभी लोग अपने कर्मानुसार हैं। लेकिन इसका अर्थ यह नहीं कि व्यक्ति भगवान की भक्ति नहीं कर सकता। जब पेड़ कर सकते हैं तो उससे तो बुद्धिमान है ही ना मनुष्य।
जो जहां जैसी अवस्था में जैसी चित्त की अवस्था लेके चल रहा है वो वहां से भक्ति करना शुरू करे। बहुत अच्छी बातें हैं। तो इन सुप्त कर्मों को भगवान ने प्रकाशित करके भिन्नम उन अमलित घटकों को, मतलब कि जो पृथ्वी, जल, वायु, अग्नि, आकाश थे, वह सब अलग अलग पड़े थे, वह एक साथ नहीं थे, उन सब अमिलित घटकों को संयोजयामास, सम्मिलित किया। यानी कि जैसे मैंने कल समझाया था, रोटी बनाने के लिए दाल और पानी में, सॉरी, आटा और पानी को मिलाया जाता है, तो उसी प्रकार से भगवान ने अब आटा सानना शुरू कर दिया, अपनी शक्ति से इन तत्वों को मिलाना शुरू किया, इस, इससे कि आगे सृष्टि हो सके। सह अनुप्रविष्टो, सह मतलब वह भगवान जिनसे प्रार्थना की जा रही थी, वह अपनी काली शक्ति के साथ युक्त होकर के पहली काली शक्ति को प्रवेश करवाया और फिर अनुप्रविष्टो, सह भगवान अनुप्रविष्टो, वे भगवान अपनी शक्ति के पीछे प्रविष्ट हुए। पहले आप जाओ फिर हम जाएंगे, लेडीज फर्स्ट, नॉट, पहले काली दे, पहले काली जाएंगे, दुर्गा देवी जाएंगे, उसके बाद हम जाएंगे। तो आप जाकर के पहले सारा जो अलग अलग लोग पड़े हुए उनको जोड़ दीजिए तत्वों को, उसके बाद मैं प्रवेश करूंगा। कैसे प्रवेश हुए? चेष्टा रूपेण तम गणम, चेष्टा रूप क्रिया शक्ति के रूप में उन गणों को, उन गणों के समूह में वह, उन तत्वों के समूह में वह प्रवेश, प्रवेश किया। यानी पृथ्वी, जल, वायु, अग्नि, आकाश सब अलग अलग पड़े हुए थे, उन सब में प्रवेश किया। भिन्नम, वह गण कैसे थे? अलग अलग थे, उनको संजो, सं, संयोजयामासा, उनको एक साथ जोड़ दिया, सम्यक रूप से जोड़ दिया, मिला दिया, ताकि सृष्टि हो सके, हो सके। और सुप्तम कर्म प्रबोधयन, जो कर्म सुप्त अवस्था में थे उनको वापस जागृत कर दिया कि अब हर व्यक्ति अपने अपने अनुसार पहले के किए गए कर्म के अनुसार कार्य कर रहा है। एक बात और समझ लीजिएगा, भक्ति शाश्वत प्रक्रिया है। इस जन्म में कोई व्यक्ति आज माला पकड़ा है, जब जब कर रहा है, वो सोचता है कि मैं इसी जन्म में किया हूं। नहीं, आपका भक्ति का संपर्क पिछले जन्म में भी हुआ है, तभी इस जन्म में भक्ति कर पा रहे हैं। हाँ, कुछ ये हो सकता है कुछ लोग अब इस जन्म में मैं, मैं संपर्क प्राप्त कर रहा हूँ, वह भी हो सकता है, लेकिन अब जो भी व्यक्ति बड़ी दृढ़ता से भक्ति कर रहा है वो एक जन्म में नहीं प्राप्त हो पाता है। इसीलिए आप बहुत से लोगों को देखेंगे, कुछ लोग आएंगे वो रुचि लेंगे फिर चले जाएंगे, लेकिन वो जा नहीं पाएंगे पूरी तरह, क्योंकि अगले जन्म में फिर वो आएंगे भक्ति करने के लिए। भक्ति का संस्कार बहुत प्रबल है, शाश्वत है, उसको भगवान बार बार जागृत कराते रहते हैं। इसलिए कभी कभी परेशान नहीं होना चाहिए कि मैं भक्ति में सिद्ध नहीं हो पाया, ये अरे भक्ति में आ गए, यही बहुत बड़ी बात है। श्रीधरी, उन सबों में चेष्टा रूपेण अर्थात क्रिया शक्ति के द्वारा कर्म अर्थात उन सबों की क्रिया अथवा जीवों के अदृष्ट को भगवान ने जागृत कर दिया। मतलब उन सभी तत्वों को, क्रिया को जागृत कर दिया, पृथ्वी ये कार्य करेगी, आकाश ये कार्य करेगा, जागृत कर दिया, या जीवों के अदृष्ट को भगवान ने जागृत कर दिया। ये थोड़ा समझने का प्रयास कीजिए, जीवों का अदृष्ट क्या होता है, जो मैंने समझाया भी, अदृष्ट जो आपको दिख नहीं रहा है।
अकस्मात आपने देखा होगा कि समय जैसे हम लोग कहते हैं समय खराब हो चल रहा है तो व्यक्ति को बीमारी आने लगती है और वह सारे प्रयास करने के बाद, सारे वैद्यों से कंसल्ट करने के बाद भी ठीक नहीं हो पाता। तो यह उसका कुछ अदृष्ट है, मतलब वो नहीं समझ पा रहा है कि क्या कारण है, लेकिन वो आ जाता है। इसी को अदृष्ट कहते हैं और उसी को आप कर्म भी कहते हो। अरे भाई अपना कर्म भोग रहे हैं, तो मैं पूछूं कौन सा कर्म भोग रहा हूं? अगर मैं कह दूं, पूछूं किसी व्यक्ति कि आप बीमार हो या किसी कठिनाई में हो, तो कहेंगे कर्म भोग रहे हो। ठीक है, कौन सा कर्म भोग रहा हूं? तब हम नहीं जानते। तो नहीं जानने का मतलब है अदृष्ट। कौन सा कर्म भोग रहे हैं ये हम नहीं जानते। देखिए, अगर आप इस पर विचार करेंगे तो बहुत भय का निर्माण हो जाएगा, क्योंकि आज अभी आधे घंटे बाद, एक घंटे बाद कौन सा कर्म हमारे सर पर आएगा हम नहीं जानते, कोई भी नहीं जानता और कोई जान भी नहीं सकता एक्सेप्ट भगवान। This is very frightening, this is very frightening. Agreed? सब लोग सुन रहे हैं ना इस बात को? हम भले ही कितनी भी अच्छी अपनी सुरक्षा की व्यवस्था बना लें, लेकिन हमारे संग क्या होने वाला है अगले क्षण भी पता नहीं है। What to talk of कल क्या होगा। इसीलिए बार बार भक्त लोग यही कहते हैं, ए धन यौवन पुत्र परिजन, एते खियाछे परती तीरे। कमल दल जल जीवन टलमल, कमल दल जल जीवन टलमल, भजहु हरिपद नीति रे। तो कह रहे हैं इस जगत में व्यक्ति को धन का, यौवन का, पुत्र और परिजनों का बड़ा आश्रय रहता है, आसरा रहता है, आश्रय नहीं आसरा रहता है कि ये हमको बचाएंगे। आसरा मीन्स शेल्टर, वही है आसरा। आस नहीं, आसरा मतलब तो आशा होती है कि ये हमको बचा लेंगे, लेकिन इनकी क्या प्रतीति, इनकी क्या प्रतीति, कौन किसको बचा सकता है। जैसे मान लो सभी लोग अजगर के मुंह में हो तो दूसरा व्यक्ति जो अजगर के मुंह में है उसे वो कैसे बचा पाएगा। बड़ी इंटरेस्टिंग बात है। इसीलिए फिर करना क्या चाहिए, भजहु हरि पद नीति रे, भगवान श्री हरि का आश्रय लेना चाहिए, अर्थात उनकी भक्ति करनी चाहिए, वह रक्षा करते हैं। देखिए, हम लोगों के जीवन में बहुत सारे कष्ट आने वाले होते हैं, लेकिन जो भगवान का भजन करता है, जो नामोच्चारण करता है, उसके जीवन में भगवान बहुत सारे कष्टों को हटाते हुए चलते हैं, यद्यपि उसको पता भी नहीं रहता है।
कर्माणि निर्दहति किंतु च भक्ति भाजाम गोविंदमादि पुरुषम तमहम भजामि। इंद्रगोप से लेकर इंद्र तक सभी लोग अपने कर्म को ही भोग रहे हैं, लेकिन जो भगवान की भक्ति करता है उसके कर्मों को भगवान निर्दहित करते हैं। भगवान की भक्ति मतलब स्पेशली भगवान के नामों का उच्चारण करता है। इसीलिए तो बार बार कोई व्यक्ति आपको कहता हुआ सुनने होंगे, आप सुने होंगे कोई कहता है कि सुबह जब कर लो, सुने होंगे आप लोग, कोई बोलता होगा ना कि सुबह जब कर लो, क्यों बोलता, कोई ना कोई बोलता होगा तो क्योंकि भाई सुबह के बाद माला हो, समझो बात, माला करते हुए मर गए तो कहाँ जाएंगे? वैकुंठ में। मान लीजिए विष्णुदूत आए और आपकी शिनाख्त करने, शिनाख्त करने आते हैं कि ये आदमी कैसे मरा, पोस्टमार्टम रिपोर्ट आई, मरा कैसे आदमी, तो अरे हाँ ये तो जप करते हुए मरा, तो ठीक है, तो फिर इसको तो वैकुंठ जाना चाहिए। और अगर सोलह माला करके मरे तो प्रभुपाद की कृपा से हम भगवान के पास चले जाएंगे। दोनों बिन बिन। लेकिन अगर दिन के लिए छोड़ दिया तो कोई भरोसा नहीं कि माला पूरा भी करेंगे कि नहीं। हम थोड़ा डरा के चलते हैं, जब डर ही रहे तो डरा के चला जाए और क्या, थोड़ा और डर जाए, डर करके अगर नाम उच्चारण कर लेंगे, सोलह माला कर लेंगे तो अच्छा है ना। तो कहेंगे ये कौन से शास्त्र में लिखा है? ये प्रभुपाद शास्त्र में लिखा है। शास्त्र की बात यह है कि सत्यम विधातम निज भृत्य भाषितम, भगवान अपने भृत्य की बात को सत्य करने के लिए खंभे से भी प्रकट हो गए। तो अपने भृत्य Srila Prabhupada, जिनको सेनापति भक्त कहे नित्यानंद प्रभु, वह आकर के वह बोल दिए, जो लिख दिए वो पत्थर की लकीर है, जो बोल दिए वो पत्थर की लकीर है, इसलिए पीछे लगा रहता हूँ। ज्यादा ज्ञान इकट्ठा करके होगा भी क्या, इतना तो ज्ञान होना चाहिए ना वैकुंठ की प्राप्ति कैसे हो। यही तो भगवान ने कहा, मेरे वैकुंठ का दर्शन करना ही वास्तविक ज्ञान है, वास्तविक बुद्धि है, मेधा है। ये ब्रह्मा जी को बोले। तो वैकुंठ का दर्शन कैसे होगा? भगवान के नाम उच्चारण के द्वारा, सीधी सीधी बात है। और इससे इतना बड़ा बढ़िया कर्म निर्माण हो रहा है कि आप कल्पना भी नहीं कर सकते कि एक नाम से कितना लाभ होगा। कोई, कोई वर्णन ही नहीं है। बस इतनी अगर हिंट दिया गया तो इस तरह से कि अयम ही कृत निर्वेशो जन्म कोटि हंसामपि, करोड़ों करोड़ों जन्मों के पाप नष्ट हो गए इस अजामिल के, केवल अनजाने में उसने नारायण बोल दिया है। तब एक फिर प्रश्न आ गया, प्रभु हमारे भक्तों के जीवन में तो दुख देखा जा-, देखा जाता है, वो आर्टिफिशियल दुख है। हमारे घर में एक भक्त आए, उनको समझ ही में नहीं आ रहा था कि बात कि भाई ब-, कहने भीष्म पितामह को पहुंच पाप क्यों नष्ट नहीं हुए, उनको जीवन में कष्ट क्यों आया, ये आया। उनको समझाते समझाते हमें स-, दिक्कत हो गई समझाने में। हमने कहा बस सिंपल सी बात है, वैष्णवों के महाजनों के पाप नहीं होते हैं, उनके जीवन में जो कष्ट आ रहा है वो भगवान अरेंज करते हैं, बस। बाकी लोग ऐसे व्या-, व्याख्या कर देखते हैं कर्म के कारण हो रहा है, ये हो रहा है, वो हो रहा है। नहीं, एक ही नाम सारे कर्मों को ध्वस्त करता है, सारे वेद कहते हैं। अपैति नाम स्फुरणे न तत्ति प्रारब्ध कर्मेति विरौति वेदा। सारे वेद कहते हैं कि सारे कर्मों को ध्वस्त कर देता है भगवान का एक ही नाम। तो फिर प्रश्न होगा, अरे प्रभु जी वो तो ना शुद्ध नाम और ये वो तो क्या भीष्म पितामह नामाभास कर रहे थे?
क्या वो नाम अपराध कर रहे थे? अरे वो तो महाजन है, वो तो शुद्ध नाम कर ही रहे थे। तो भगवान के प्रेमी को भी कुछ बाह्य रूप से कुछ शरीर में कष्ट आ सकता है, लेकिन वह उसके कर्म के अनुसार नहीं, ये समझना चाहिए। भक्तों के जीवन में जो कष्ट हैं वो आर्टिफिशियल होते हैं, बस केवल इसीलिए होते हैं कि उनकी उत्कंठा भगवान के प्रति बढ़ जाए, और कोई बात नहीं है। That has to be understood. लेकिन सामान्य जीवों के लिए बात बिल्कुल स्पष्ट होगी कि जो उन्हें कर्म किया है उसके अनुसार उसको भोगना के लिए उसके कर्मों को जागृत कर देते हैं, यानी उसने जो प्रारब्ध, उसका जो प्रारब्ध है या जो नहीं दिख रहा है वो फिर से वापस एक्टिव हो जाता है। और उसके पश्चात वे सभी प्राकृत तत्व जो अलग-अलग थे उन सबों को एक में मिला दिया, मतलब एक साथ मिला दिया, सृष्टि आगे बढ़ेगी। तात्पर्य प्रभुपाद का। चक्रवर्ती पाद की टीका सेम है, इसलिए मैं इसको नहीं लिया। हर जीव सृष्टि के लय के पश्चात अचेत रहता है और भगवान की भौतिक शक्ति के साथ उनमें ही प्रवेश करता है, अर्थात भगवान महाविष्णु में प्रवेश कर जाता है जब पूरा विश्व का विनाश हो जाता है, अर्थात पूरे ब्रह्मांड का विनाश, विनाश हो जाता है। ये व्यष्टि अर्थात इंडिविजुअल जीव पहले से चली आ रही बद्ध आत्मा है, यानी कि बद्ध आत्माओं को आध्यात्मिक जगत से इंपोर्ट नहीं किया जाता। अरे भैया जेल में कम लोग पढ़ रहे हैं तो चलो भर, जेल भरो आंदोलन शुरू करो, ये नहीं होता है। बद्ध आत्माएं असीमित हैं, वैकुंठ से आत्माओं को इंपोर्ट करके जगत नहीं भरा जाता है। I think this message very clear. देख लीजिए प्रभुपाद क्या कह रहे हैं। ये व्यष्टि जीव पहले से चली आ रही बद्ध आत्माएं हैं, यानी अनादिकाल से हम लोग यहीं पढ़े हैं। क्यों पढ़े हैं? क्योंकि हम बेवकूफ हैं। आप हमको बेवकूफ कहते हैं, नहीं मैं अपने आप को भी कह रहा हूं, हम सब लोग बेवकूफ हैं। क्या प्रमाण है? ये देह प्रमाण है। मिल कुछ नहीं रहा है और उसके बाद भी हम योजना बनाते हैं कि कैसे जगत में और रह सकें। एनीवेज, ये व्यष्टि जीव पहले से चली आ रही बद्ध आत्मा है, किंतु प्रत्येक भौतिक सृष्टि में उन्हें अपने आप को मुक्त करने तथा स्वतंत्र आत्माएं बनने का अवसर प्रदान किया जाता है। प्रभु जी कैसे, इसका क्या प्रमाण है कि हम इन लोगों को स्वतंत्र आत्मा बनने का अवसर प्रदान किया जाता है? आप सब लोग प्रमाण हैं। ये तात्पर्य प्रभुपाद जी का पढ़ रहे हैं, ये जप कर रहे हैं, भगवान का प्रसाद ग्रहण कर रहे हैं, ये स्वतंत्र आत्मा बनने का मौका दिया जा रहा है। बहुत सेलेक्टेड फ्यू पीपल। कितने ही लोग आजकल जहां तहां युद्ध हो रहा है, कितने ही लोग, और इससे पहले भी हुए हैं, कितने ही लोग गाजर मूली की तरह काट दिए जा रहे हैं। लिटरली जैसे कीड़े मसल दिए जाते हैं, ऐसे उनकी वैल्यू भी नहीं है, ऐसी भी वैल्यू नहीं है। और भक्तों को मौका दिया जा रहा है कि वह हमेशा के लिए इस जगत को छोड़ दें। बड़ी सुंदर बात है, हम सभी के हृदय में इंडिपेंडेंट होने की बड़ी तीव्र इच्छा है। आप ये नहीं कह सकते कि नहीं है। हर व्यक्ति स्वतंत्रता चाहता है, लेकिन वह ऐसे कार्य करता है अज्ञान में जिससे वह और परतंत्र हो जाता है भौतिक गुणों के। Do you agree with this?
मान लीजिए भोजन का हम कुछ भी खाएंगे, तुम कुछ भी खाओगे, तुम कुछ भी नहीं खाओगे, तुम केवल पाप खाओगे। ये पचन त्यात्म कारणा, तो भगवान को भोग अर्पण करके नहीं ग्रहण कर रहा है, वह कुछ भी नहीं खा रहा है, वो किसी भी रूप में केवल पाप ही खा रहा है। Bhagavad Gita तीसरा अध्याय तेरहवां श्लोक। और जो भगवान का प्रसाद ग्रहण करता जाता है वह धीरे धीरे करके सारे कल्मषों से मुक्त होता जाता है। हम स्वतंत्र नहीं हैं। क्या बाथरूम जाने के लिए भी स्वतंत्र हैं? कि जब इच्छा होगी तब जाएंगे। When nature calls, nobody stalls, no one. नींद आती तो व्यक्ति टेम्पो में भी सो जाता है। <laughs> मैंने देखा है, गिरने की संभावना होती तब भी सो जाता है। हो तो सोता है कि नहीं? मुझे याद है जब मैं छोटा था तो पिताजी आगे बुलेट पे बिठा देते थे, तो वो आगे बैठे बैठे सो जाते थे। शायद आप लोगों ने भी ऐसा किया हो कभी कभी। <laughs> तो ये स्थिति है, नींद है, भोजन है और, और क्या क्या जो इंद्रियों के वेग हैं, हम तो पिट ही रहे हैं, हम तो दब ही रहे हैं। कहाँ क्या स्वतंत्रता है? कुछ भी स्वतंत्रता नहीं है। अब हम लोग तो यह कल्पना भी नहीं कर सकते कि भक्ति का आश्रय लेकर नारद जी अब किसी भी वैकुंठ में जा सकते हैं और किसी भौतिक ब्रह्मांड में जा सकते हैं। ये तो इतनी ज्यादा बड़ी बात है कि ऐसा लगता है कि शायद सच भी ना हो। हम सब लोगों को मौका दिया जा रहा है, उन्हें वैदिक ज्ञान का लाभ उठाने का तथा यह पता लगाने का कि भगवान के साथ उनका क्या संबंध है, वह किस तरह मुक्त बन सकते हैं और ऐसी मुक्ति में परम लाभ क्या है, अवसर प्रदान किया जाता है। अब एक व्यक्ति कह दे कि उसको अवसर नहीं मिल रहा है, सबको मिल रहा है भाई। ये भी तो नहीं कह रहे कि आप तुरंत इस सारी बातों को स्वीकार करने लग जाइए। It may take some time to accept this things. जो बातें सुन रहे हैं उनको तुरंत स्वीकार ना भी हो व्यक्ति को, लेकिन कम से कम सुने तो सही। At least he has an option. At least वह यह तो कंप्लेन नहीं कर पाएगा कि मुझे पता ही नहीं था कि Hare Krishna Hare Krishna कृष्णा कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, यह करने से मैं भगवान के पास पहुंच जाऊंगा, ये वैकुंठ मेरे हाथ में है। मैंने स्वयं ही आज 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 सुबह मैंने बोला था इस बात को, मुझे बहुत अच्छा लगा था। ये जप माला आपके हाथ में, अभी तो नहीं मेरे हाथ में, मान लीजिए हाथ में है, <laughs> बीड बैग आपके हाथ में है, जप आपके हाथ में है, मतलब तो समझिए कि वैकुंठ ही आपके हाथ में है। और ये हम आपको कुछ एक्स्ट्रा नहीं बोल रहे हैं। तीन नौ पंद्रह में आप देख लेना भागवत में कि कैसे कोई व्यक्ति मरते समय भी अगर गलती से भगवान का नाम बोलता है तो वैकुंठ पहुंच जाता है। इतना शक्तिशाली है भगवान का नाम। जिसके पास भी यह अस्त्र पहुंच गया उसका वैकुंठ जाना तय है। इतनी बात आप समझ लीजिए। और जब पहुंचेंगे तब आप कहेंगे अरे ये तो सत्य बोल रहे थे। बाकी वैकुंठ जाने के लिए ना धन काम आना है, ना घर काम आना, ना कुछ भी काम नहीं आएगा। इतनी अमेजिंग चीज है ये।
वेदों का समुचित अध्ययन करके मनुष्य अपने पद से अवगत होता है और इस तरह भगवान की दिव्य भक्ति करता हुआ क्रमशः वैकुंठ लोक को प्राप्त होता है। मैं अपने मन से बोल रहा था, ये तो लाइन मैंने अपने, मेरे, ये मेरा तात्पर्य है ना, ये तात्पर्य मैंने लिखा है ना। मैं इसलिए थोड़ा सा डांट करके बोल रहा हूँ कि कभी कभी लोग बोलते रहते हैं हमको जगत से वैराग्य हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, क्या होगा, हम कथा रोज सुनेंगे नहीं। तो ये क्यों नहीं कहते कि वैकुंठ नहीं जाना चाहते हैं फिर? अच्छा चलिए ये बता दीजिए फिर जप क्यों कर रहे हैं? जप से भी तो वैराग्य हो जाता है। <laughs> ये तो वही हुआ कि मान लो बुखार की दो दवा हो तो कहे पैरासीटामोल से तो मैं मैं नहीं खाऊंगा, उससे बुखार कम हो जाएगा, दूसरी दवा खाऊंगा, तो दोनों ही तो बुखार कम करने वाली हैं। कथा से ही क्यों व्यक्ति को इतना एलर्जी हो होता ये है। देखिए मैं सबको नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन कुछ लोग मुझे बातें बोल देते हैं। मैं हर तरह के लोग होते हैं ना, मुझे हमारे इस ग्रुप में हैं कुछ लोग, सुबह जब मैं आएंगे एक वक्त को बोले नहीं नहीं हम कथा सुनते हैं तो हमको विरक्ति होने लगती है इसलिए हम नहीं आएंगे। <laughs> तो फिर जब क्यों कर रहे हो? आसक्ति के लिए। <laughs> All in very illogical. और इस जगत में सुख कब मिला, प्रश्न तो ये बन जाता है। सुख मिल नहीं रहा है और आप इसमें आसक्त होना चाहते हैं, और वास्तविक रूप से जगत आप में आसक्त बिल्कुल नहीं है। आप मर के देखना और उसके बाद दो महीने बाद आना देखना, कोई याद नहीं रखेगा आपको। आपके घर में कोई मरा हो ना, दो महीने भी याद नहीं रखते उनको। याद करेंगे कौन मर-, अच्छा एकदम से पूछो, अच्छा कौन मरा था रिसेंटली आपके घर में? अच्छा, that's how it is, that's how the world is. इस जगत में कोई भी व्यक्ति आपसे आसक्त नहीं है, मर के देख लीजिएगा। और भगवान इतने आसक्त हैं कि प्रतीक्षा कर रहे हैं कि ये मेरे पास वापस क्यों नहीं आ रहा है। This all can be known through Vedic literatures. ये कोई भावुकता की बात नहीं है। बहुत सुंदर बात प्रभुपाद कहते हैं कि जगत में व्यक्ति अपना संबंध समझता है, अच्छा मेरा ये कार्य है, फिर उसके अनुसार वह कार्य करता है और फिर उसे कहते हैं अभिधेय, और फिर प्रयोजन सिद्ध हो जाता है। उसी प्रकार से जब व्यक्ति समझता है कि वह भगवान का सेवक है तो उस, उसके अनुसार कार्य करता है, भगवान को प्रणाम करता है, भगवान का नाम जप करता है, प्रसाद ग्रहण करता है, कथा सुनता है, तो उसको प्रयोजन भी प्राप्त हो जाता है, वह भगवान का धाम। Just that simple, it's just that simple, कुछ कॉम्प्लिकेटेड नहीं है। लेकिन लोगों को सुनने का मौका ही नहीं मिलता, ये कठिनाई है। तो प्रभुपाद समझ लीजिए कि ये जो कह रहे हैं प्रभुपाद, इसका मतलब है मेरे मन में थोड़ा विनोद करके गाना गाने का मन कर रहा है, लेकिन गाने दीजिएगा। शायद तेरी मुक्ति का ख्याल दिल में आया है, इसीलिए भगवान ने तुझे इस्कॉन में बुलाया है। <laughs> समझ आ गया? Definitely Krishna has thought of liberating you, that's why he has given you association of liberated people. अरे बहुत ज्यादा बोल रहे हैं, आप मुक्त हैं? हाँ हैं। क्यों? क्योंकि मैंने पहले दिन से ही गीता के अध्ययन के साथ कृष्ण को भगवान के रूप में स्वीकार किया है और आप भी इसी प्रकार के हो। इह यस्य हरेर्दास्य कर्मणा मनसा गिरा निखिलासु अपि अवस्थासु जीवन मुक्त स उच्यते। कोई व्यक्ति किसी भी अवस्था में हो, अगर वह अपने कर्म, कर्मों से, मन से और वाणी से भगवान कृष्ण की सेवा करना चाहता है तो वह मुक्त है, जीवन मुक्त है। जब जीते जी मुक्त हो गए तो मरने के बाद कैसे बद्ध हो जाओगे? Does that make sense? हम चीजों को बार बार रिपीट कर रहे हैं ताकि एकदम शीशे की तरह क्लियर हो जाए कि करना क्या है। करना है कृष्ण की सेवा किसी ना किसी रूप में। अभी आपको लग रहा हो कि हम रिपीट कर रहे हैं। एक भक्त ने जो काफी अच्छा मैं मानता हूँ फिलोसफी समझते हैं, वो प्रवचन सुन रहे थे, रिकॉर्डिंग का है कि प्रभु आपने कहा कि हम या तो माया की शरण लेते हैं या भगवान की शरण लेते हैं। भगवान की शरण लेते हैं तो माया की शरण नहीं लेते, तो भगवान की शरण लेने का क्या मतलब है? <laughs> उन्होंने कहा ये तो रोज ही बता रहा हूँ, भगवान की शरण लेने का मतलब है जो भगवान चाहते हैं वो करो, सिंपल। अनुकूल न कृष्णानुशीलनम, भक्ति करिए, किसी न किसी रूप से करते रहेंगे तो माया से दूर रहेंगे, सिंपल एज सिंपल, और वैकुंठ की प्राप्ति करेगा। बहुत सिंपल है। भौतिक जगत में व्यष्टि आत्माएं अपनी विगत अपूर्ण इच्छाओं के अनुसार विभिन्न कार्यों में लगी रहती हैं। इसका क्या मतलब है? आह, काश मेरी नाक थोड़ी और लंबी होती। अच्छा बन जाओ, तोता बन जाओ। <laughs> उसकी नाक काफी लंबी होती। अरे ये मुर्गा खाता तो अच्छा लगता। अरे तो फिर इंसान बन के क्या करते हो, जाओ बाघ बन जाओ, चीता बन जाओ। इस तरह की इच्छाओं को हम लेके चल रहे हैं। इसलिए अगर दोबारा जन्म होगा तो क्यों होगा? अगर हमारे हृदय में काश का अवकाश हो गया, अर्थात काश ये मिल जाता। और आप यह देख रहे हैं कि भगवान की कथा इसमें कितना सहायता दे रही है। कुछ मिलता हो या नहीं मिलता हो, जीवन की आवश्यकताएं जो बेसिक हैं वो तो पूरी करने के लिए जरूरी होती हैं, वो कर लेते हैं। और काश समाप्त होने लगता है। काश में प्रसिद्ध होता, काश में सुंदर होता, काश में ये होता, काश में होता, ये सब समाप्त हो जाता है। आप देखिए काश क्या रहता है, काश मैं और भक्ति कर पाता, इज इट नॉट? तो ये तो बहुत अच्छी बात है ना। लेकिन भौतिक जितनी भी काश हैं, काश में समझते हैं, what if this was there, काश ये ऐसा होता, ये सब समाप्त हो जाता। तो हमारी जो भी इच्छा, हम लोग को ये देह प्राप्त हुआ है क्योंकि हमारी कोई इच्छाएं अपूर्ण रह गई थी, इसलिए प्राप्त हुआ है। अगर, अगर इच्छा नहीं होती तो ये देह नहीं मिलता, ये बात कही जा रही है। किसी विशेष शरीर के विघटन के बाद व्यष्टि आत्मा हर वस्तु को भूल जाती है, किंतु सर्व करुणामय भगवान जो कि साक्षी परमात्मा के रूप में हर व्यक्ति के हृदय में स्थित हैं, उसे जागृत करते हैं और उसे उसकी विगत इच्छाओं की याद दिलाते रहते हैं। तो ध्यान दीजिए कि भगवान किसी को पाप और पुण्य में प्रवृत्त नहीं कर रहे हैं, वह केवल याद दिला रहे हैं कि तुमने इस प्रकार के कार्य किए थे, तुमने इस प्रकार की इच्छाएं करी थी, अब फिर से उसमें प्रवृत्त हो जाओ। Not force. ये मैंने नहीं कहा कि फोर्स करो, याद दिलाना फोर्स करना नहीं है, याद दिलाना फोर्स करना नहीं है, फोर्स नहीं कर रहे हैं, तुमने इच्छा करी थी, अब देखो। इस तरह वह अपने अगले जीवन में उसी के अनुसार कर्म करने लगता है। Srila Prabhupada जी ने एक व्यक्ति के बारे में कहा था, कोई सितार वादक रहे होंगे, कि सात जन्म लगे हैं उसको ऐसा सितार बजाने में। आप इस जगत में देखते हैं कुछ बच्चे बचपन से ही mridanga बजाने लगते हैं, तबला बजाने लगते हैं, कैसे हो जाता है वो? वो पिछले जन्म से अभ्यास चल रहा होता है। जैसे कि आप किसी की पत्री देखते हैं, मतलब मैं एस्ट्रोलॉजर नहीं हूँ, लेकिन कुछ लोगों की पत्री वगैरह देख ऐसे सुना है, तो उसमें बोल देते हैं कि ये व्यक्ति कलात्मक होगा, तो उसका भाई क्यों नहीं होगा? हो सकता हो कि जो बहन हो बहुत सुंदर गाती हो और भाई का सुर एकदम ही गड़बड़ है, तो काहे को गड़बड़ है, क्यों ऐसा है? क्योंकि दोनों भाई बहन नहीं है, दोनों जीवात्मा है जो कि एक, एक और, और जीवन को वह आगे कंटिन्यू कर रहे हैं। I think this is clear. इस अदृष्ट भाग्य दर्शन को भाग्य कहा जाता है और कोई भी विवेकशील व्यक्ति समझ सकता है कि इससे प्रकृति के तीन गुणों में उसका भौतिक बंधन बना रहता है। अब देखिए, हम लोगों के लिए बहुत बड़ा उपकार हो गया है, हम लोग को ये बात समझ में आ रही है, तो इसलिए भक्त लोग प्रयास करते हैं उन कर्मों को करने का जिनका कोई रिएक्शन ना हो। इसी बात को भगवान ने गीता में बताया है, यद करोषि यद अश्नासि यद जुहोसि ददासि यत् यत् तपस्यसि कौन्तेय तत् कुरुष्व दर्पणम। यद यद करोषि, जो तुम कुछ करते हो, यद अश्नासि, जो कुछ खाते हो, यद जुहोसि यद तपस्यसि कौन्तेय, यद जुहोसि मतलब तुम कुछ दान देते हो और कुछ भी ददासी वाला दान देते हो, जुहोसी मतलब कोई यज्ञ आदि करते हो, और जो कुछ भी तुम तपस्या करते हो वह तुम मुझको अर्पित करते हो करो, तो भाई उससे क्या हो जाएगा? तो भगवान कहते हैं शुभाशुभ फलैरेवं मोक्ष से कर्म बंधन संन्यास योग युक्तात्मा विमुक्तो माम उपैशसी। तुम शुभ और अशुभ दोनों कर्म के फलों से मुक्त होकर संन्यास योग में स्थित होकर मेरे पास आ जाओगे। ये सामान्य ज्ञान नहीं है भाई साहब, भगवान के पास पहुंचेंगे आप। ये सामान्य बात नहीं कि आप भोजन लगा रहे हैं भगवान को। People take it ordinary, that's why they don't do it. अगर इसको समझें कि भगवान को भोग लगा के ग्रहण करना कितना शक्तिशाली है तो व्यक्ति करेगा। ये गीता बहुत बड़ा उपकार है हमारे पास। हम लोग को मालूम चल रहा है कि भगवान को केवल भोग लगाने से ऐसा हो जाता है। प्रभुपाद बड़े विनोद में कहते हैं, कोई बहुत बड़े बाप का लड़का हो और कहे सर हमें तो कुछ करना नहीं होता है क्योंकि हमारे बाप बहुत पैसा छोड़ गए हैं, तो कहते हैं ठीक है, तुम अगर भगवान के लिए कुछ कर नहीं सकते हो तो यह दसनासी भगवान के लिए खाओ, भगवान को भोजन अर्पण करो, भगवान को, भगवान के प्रसाद को ग्रहण करो।
तो अब प्रश्न हो जाएगा कि भाई अशुभ कर्म चलो बुरे हैं, अशुभ कर्म करने में क्या दिक्कत है? तो देखिए केवल अब भक्त कह रहे हैं यहाँ पे कि शुभ कर्म करेंगे तो जगत में आना पड़ेगा, तब क्या दिक्कत हो जाएगी? भाई शुभ कर्म करो या अशुभ कर्म करो, गर्मी तो बराबर से लगेगी। ऐसा तो नहीं कि जो व्यक्ति शुभ कर्म किया है उसके लिए भगवान कहेंगे भाई इसको हीट मत दो। तो आदि भौतिक, आदि दैविक, आध्यात्मिक कष्ट सबको मिलते हैं। हम देख रहे हैं लोगों को, भक्तों को जान, लोगों को जानते हैं कि जो बहुत पैसे वाले हैं, बहुत ज़्यादा पैसे वाले हैं, फिर भी शरीर के कष्ट हैं जो दूर नहीं जा रहे हैं। तो जैसे प्रभुपाद समझाते हैं कि कोई व्यक्ति जेल में है तो कितना भी पैसे वाला हो उसकी पिटाई होगी, मतलब उसको दुख मिलेगा ही। उसी प्रकार से इस जगत में कोई व्यक्ति किस, किसी भी अवस्था में सुखी नहीं है, इंद्र बन के भी सुखी नहीं है और ब्रह्मा बन के भी सुखी नहीं, ये बात बोली जा रही है। इसलिए शुभ कर्म को करने के चक्कर में नहीं पड़ना चाहिए, भगवान की भक्ति करने का प्रयास करना चाहिए, ये बात बोल रहा है। इसे कहते हैं विवेकशीलता, अ पावर ऑफ डिस्क्रिमिनेशन, कि शुभ हो चाहे अशुभ कर्म हो वह जगत से बंधन ही करने वाला है, तो हम वही कर्म करेंगे जो भगवान को प्रसन्न करने वाला हो। दैट्स अ सिंपल पॉइंट। और इसके द्वारा व्यक्ति क्रमशः मुक्त होता जाता है। और एक बात समझिएगा कि अन्यों को समझने के लिए नहीं है, वो आपकी और मेरे व्यक्तिगत रूप से समझने के लिए है। Does that make sense? दुनिया में सारे लोग भी ना समझे उससे कोई मतलब नहीं है आपको, मुझको, मुझे समझना है और मुझे ठीक होना है, मुझे इस जगत से बाहर निकलना है। अब सब लोग सीख जाए तो अच्छी बात है, लेकिन सब लोग सीखेंगे नहीं। आपकी पत्नी जरूरी नहीं सीखे या ना सीखे, आपके बच्चे जरूरी नहीं कि सीखे ना सीखे, आपको सीखना है क्योंकि मुझे अकेले ही मरना होगा। इंसिडेंटली ऐसा ही सत्य है, है कि नहीं? थोड़ा सा मैं हैवी हो जाता हूँ बातों को समझाने के लिए, लेकिन जस्ट भक्त भक्ति कर ही रहे, मैं थोड़ा सा टाइट होकर बोल देता हूँ इस बात को, लेकिन बात केवल सत्य बोलने की है कि मुझे अकेले ही मरना है, मुझे किसी के साथ नहीं मरना। और मान लो साथ में भी मर रहे हैं तो सब लोग साथ में एक ही जगह नहीं जाने वाले। अग्रीड है कि नहीं? सबने अपने अपने कर्म किए, अपने हिसाब से जाएंगे। तो इसलिए हमें अपने को बचाना है। Ultimate compassion is to deliver oneself, Prabhupada ji का शब्द है। इसलिए व्यक्ति को खुद का विवेक जागृत करके खुद से समझ करके भक्ति करनी चाहिए। सृष्टि के आंशिक या पूर्ण लय के तुरंत बाद जीव की अचेत सुप्तावस्था को कुछ अल्पज्ञ दार्शनिक भूल से जीवन की चरम अवस्था मान लेते हैं। क्या मतलब है? लय हुआ, प्रलय हुआ, उसके बाद जीव जो सुप्तावस्था में चला जाता है उसको सोचते हैं कि बस ये लीन होना ही जीवन की सफलता है। ऐसा नहीं है। आंशिक भौतिक शरीर के विलय के बाद जीव केवल कुछ महीनों तक अचेत रहता है, बेहोश रहता है, और भौतिक सृष्टि के पूर्ण विलय के बाद वह लाखों वर्षों तक अचेत रहता है। बिल्कुल स्पष्ट समझ में आ रहा है। मरने के बाद आंशिक मतलब मर गया तो कुछ महीने तक वह अचेत रहेगा, फिर जन्म ले लेगा, और जब पूर्ण प्रलय हो जाती है तो फिर महाविष्णु के शरीर में रहता है। किंतु जब सृष्टि पुनः जागृत होती है तो भगवान उसे जगा कर पुनः कर्म में लगाते हैं। जीव शाश्वत है और उसके कार्यों द्वारा प्रकट उसकी जागृत चेतना चेतना अवस्था उसके जीवन की स्वाभाविक अवस्था है। यह क्या मतलब है? जब व्यक्ति की चेतना जागृत होती है तो वह इस चेतना में रहता है कि वह कृष्ण का सेवक है, उसे कृष्ण की सेवा करनी है। बाकी जो भी कार्य वह इंद्रिय तृप्ति के लिए कर रहा है वह सब भ्रामक है और उससे कोई सुख नहीं मिल रहा। इसे कहते हैं जागृति। जागृत रहते हुए वह कर्म करना बंद नहीं करता और इस तरह उसे अपने विविध इच्छाओं के अनुसार कर्म और इस तरह वह अपनी विविध इच्छाओं के अनुसार कर्म करता है। जब उसकी इच्छाएं भगवान की दिव्य सेवा करने के लिए प्रशिक्षित की जाती हैं तो उसका जीवन पूर्ण हो जाता है और नित्य जागृत जीवन को आनंद प्राप्त, आनंद पाने के लिए वैकुंठ भेज दिया जाता है। This is very interesting. ये लाइन मैंने क्यों लाल में रखी भाई? ये बड़ी महत्वपूर्ण बात है। लोगों को फोर्स नहीं किया जा सकता और न ही फोर्स किया जाना चाहिए भक्ति के लिए। उन्हें प्रशिक्षण दिया जाना चाहिए कि वह अपनी इच्छाओं को भगवान की सेवा में कैसे नियोजित करें। मान लीजिए किसी को अच्छा भोजन करने की इच्छा है, मतलब तो हाथ खड़ा करने की जरूरत नहीं किसको है किसको नहीं है। कोई एक व्यक्ति बता दे जिसको अच्छा भोजन करने की इच्छा ना हो। कोई नहीं है यहाँ पे। इतनी बड़ी फौज में ऐसा कोई सिपाही नहीं है। <laughs> सबको अच्छा लगता है। वेरी गुड। तो अब आप देख लीजिए कि यह इच्छा तो आप नहीं तोड़ सकते, लेकिन क्या भगवान को अच्छा भोजन अर्पण करके प्रसाद खाने में कोई त्रुटि है? नहीं। और प्रसाद ग्रहण करने से आपको वैकुंठ की प्राप्ति होती है। नहीं, ये कैसे कैसे होता है, कहाँ लिखा है? स्वयं उद्धव जी ने बोला है इस बात को भगवान को कि आपके उच्चिष्ट को ग्रहण करके ही आपके भक्त आपकी माया को जीत लेते हैं। तव मायाम जये मही। अच्छा, बहुत से लोगों में यहाँ पे चलिए इस पे थोड़ा हम लोग वोटिंग कराते हैं। किसी लोगों को गाना अच्छा लगता है, so please raise hands if you like to sing. It's okay, just okay, दो तीन, ओह वेरी गुड, अरे सब गायक यहाँ पे, ओके। सो अब गाना अच्छा लगता है तो Hare Krishna का, यानी कि इच्छाओं को रोकने के लिए जरूरत नहीं है, खाली इच्छाओं को भगवान की ओर मोड़ने की जरूरत है और आपका आप मुड़ जाते हैं इस प्रकार से वैकुंठ के रास्ते पर। अन्यथा हम की हम सब हम सब केवल समय व्यर्थ कर रहे हैं। किसी को बिजनेस करना अच्छा लगता है, बहुत अच्छी बात है, बिजनेस का जो धन आए वो भगवान की सेवा में लगाइए। It's just that simple. और आप अपने जीवन में अनुभव करेंगे कि जो प्रवृत्तियां भगवान ने हमको दी हैं, जो शक्तियां भगवान ने हमको दी हैं, उनको जब हम भगवान की सेवा में लगाते हैं तो बहुत अच्छा लगता है, बहुत संतुष्टि का अनुभव करते हैं।
तो भगवान बहुत डायनेमिक है सब कुछ। ये नहीं कि तुम खा नहीं सकते, या तुम पेंटिंग नहीं कर सकते, या तुम गा नहीं सकते हो, या तुम बोल नहीं सकते हो, या और कुछ नहीं कर सकते हो। प्रभुपाद कहते हैं we can even use missiles for Krishna. I have no idea how we can use that, लेकिन प्रभुपाद ऐसा कह रहे हैं। तो बात बहुत सिंपल सी है कि अपनी इच्छाओं को भगवान की दिव्य सेवा में कैसे नियुक्त किया जाए, इसका प्रशिक्षण हमें टीचर से, वैष्णव से, गुरु से प्राप्त होता है। प्रभुपाद जी से दीक्षा लेने के लिए एक माता जी आई, दीक्षा लेने के लिए एक माता जी आई। दीक्षा प्राप्त करने के बाद प्रभुपाद ने उनसे पूछा कि तुम कृष्ण के लिए क्या करना चाहती हो? जस्ट सी, सिंपल, ये करो वो करो नहीं, तुम क्या करना चाहती हो? क्योंकि जो कार्य आपको करना अच्छा लगता है वह बड़ी आसानी से आप भगवान को समर्पित कर सकते हो। तो ये एक बहुत सिंपल सी बात है और ये बात बिल्कुल सिद्धांत है। श्रीमद् भागवतम में ग्यारहवें स्कंद में सुनेंगे, भगवान के ही वक्तव्य है कि देखिए इस शरीर की हर वस्तु टेम्परेरी है, लेकिन इसी शरीर से कोई भी कार्य करते हैं और वो भगवान के लिए करते हैं तो वह क्या कार्य वो बन जाता है, स च अनंताय कल्पते, वह व्यक्ति की अनंत अनंतता को प्राप्त करने के लिए उसको समर्थ बना देता है। बहुत सिंपल सी बात है। तो ये है प्रशिक्षण कि किसी व्यक्ति को रोका नहीं जाए, बल्कि वह क्या कार्य करना चाहता है वह करने का प्रशिक्षण दिया जाए, ये बात है। ओके, कोई भक्त कुछ पूछ रहे हैं? एक भक्त कहते हैं कि एक ही नाम से भूत भविष्य के सारे कर्म जल चुके हैं, यानी यह आपने पहले बताया था तब, लेकिन के बाद आगे कुछ तो बोलिए। मुझे पता है, मैं यही तो आपको समझा रहा हूं कि भगवान के भक्तों को उनके कर्म के अनुसार नहीं आता है, भगवान उनके कर्म जैसा देते हैं। जैसे रेशम के धागे को जला दिया जाता है फिर भी उसका इंप्रेशन बन जाता है, इंप्रेशन रहता है, वो कुछ समय के बाद उसको उड़ जाता है। ऐसे ही भगवान का नाम उच्चारण करने से कर्म ध्वस्त हो जाते हैं, लेकिन भगवान कुछ समय के लिए कर्म का इंप्रेशन बना कर देते हैं ताकि जगत में अन्य सिद्धांत भी बने रहें और भक्ति को केवल भक्तों की संगत के द्वारा ही प्राप्त किया जा सके। भगवान की कृपा से ओके, भगवान हमसे इतना प्रेम क्यों करते हैं? तो द्वेष करें <laughs> अच्छा, और वो हमारी प्रतीक्षा क्यों करें? ना करें। हम भगवान को इतने प्रिय क्यों हैं? हैं तो हैं। अच्छा, आपका भी संतान की संतान होने वाली है, तो अब उनकी संतान जब बड़ी हो जाएगी तो पूछेंगे पिताजी बाप जी आप हमसे प्रेम क्यों करते हैं? <laughs> ये बताइए। या जिनके भी बच्चे हैं उनसे पूछो कि आप अपने बच्चों से क्यों प्रेम करते हैं, तो क्या पड़ोसी के बच्चों से करेंगे? <laughs> सीधी बात है, आपके बच्चे हैं तो आप प्रेम नहीं करेंगे। तो भगवान स्वयं बोले अहम बीज प्रदः पिता। ये यद्यपि उन्हें प्रश्न बड़े भोलेपन में किया है, लेकिन ये प्रश्न बहुत गंभीर है।
भूरिजन प्रभु उसको एड्रेस करते हैं, कहते हैं यह प्रश्न हमारे मन में आ सकता है, ये संदेह हमारे मन में आ सकता है कि भगवान मुझसे क्यों प्रेम करेंगे, लेकिन भगवान के लिए अपने अंशों से प्रेम करना एकदम सहज है, क्यों ना करें। सुहृद सर्वभूतानाम, सभी उनके अंश हैं। जैसे मेरे दाएं पांव के अंगूठे में थोड़ी चोट लग गई थी तो पूरा अंगूठा काला पड़ गया था, तो क्या मैं अपने काले अंगूठे से घृणा कर रहा था? नहीं, उसकी मतलब दवा कर रहे थे ठीक हो जाए करके। तो या कभी आपके हाथ में कभी चोट लग जाती है, कुछ भी होता है, तो आप अपने हाथ क्या काट के फेंक देते हैं? आपके शरीर का भाग है ना। तो जीवात्मा भगवान का ही अंश है, इसलिए जीवात्मा के प्रति व्यक्तिगत रूप से और सामूहिक रूप से भगवान प्रेम करते हैं। एक और दूसरी बात है, हर जीव भगवान को एक विशेष सुख देता है, तो जो हम मैं सुख दे पाऊंगा वो आप नहीं दे पाएंगे, वो आप अलग तरह से देंगे। हर जीव भगवान का भक्त है और अपनी भक्ति के द्वारा भगवान को विशेष सुख देता है, इसलिए भगवान प्रतीक्षा करते हैं। सत्यम वाला श्लोक क्या था? सत्यम, सत्यम वाला क्या बोला मैंने? पता नहीं क्या बोला मैंने। आपने बताया जिसने मरते समय भगवान का नाम लिया वो वैकुंठ चला जाता है। महात्मा गांधी भी वैकुंठ गए होंगे। आप जब वैकुंठ जाना तो मिल लेना उनसे। <laughs> आप भारत में महात्मा गांधी थे, हमको क्या पता, हम तो ना वहां थे जब मिले के वो बोले राम बोले कि नहीं बोले, I don't know what, अगर बोले वो चले गए। क्या व्यक्ति का देह छोड़ते ही वह तुरंत ही विद इन अ सेकेंड दूसरे देह, देह भी आत्मा प्रवेश नहीं, क्या क्या व्यक्ति का देह छूटते ही वह तुरंत ही विद इन अ सेकेंड्स दूसरे देह भी आत्मा प्रवेश नहीं करती है? दूसरे में आत्मा, दूसरे देह में आत्मा प्रवेश नहीं करती है। क्वेश्चन टाइप नहीं कर पा रहे हैं और प्रश्न करना चले, नहीं उत्तर देंगे, ठीक से, ठीक से टाइप करो। भगवान तो कंप्लीट है तो फिर वह कैसे किसी की प्रतीक्षा कर सकते हैं? अच्छा, आप प्रतीक्षा कर सकते हो और भगवान अगर प्रतीक्षा ना करें तो इनकम्प्लीट नहीं हो जाएंगे। तब भगवान में अगर कोई गुण ना हो तो अपूर्ण हो जाएंगे ना। तो यह भी भगवान की पूर्णता है। भगवान आप तो काम है फिर भी स्तन्य काम हो जाते हैं कि नहीं हो जाते हैं? माता यशोदा के स्तन का दूध पीना चाहते हैं, यद्यपि उनकी सारी इच्छाएं पूर्ण है। भगवान और भगवान के भक्तों के बीच में प्रेम का आदान प्रदान है। यही तो समझाया जा रहा है भाई कि हम सभी लोगों के लिए सबसे महत्वपूर्ण है प्रेम, लविंग एक्सचेंजेस। भगवान को भी वही पसंद है क्योंकि हम भगवान के अंश हैं। भगवान की भी वही नीड है, प्रेम स्वीकार करना और प्रेम देना। तभी तो भगवान कहते हैं ये था माम प्रपद्यन्ते ताम सतह भजामि हम, जो इस तरह से मेरा भजन करता है मैं भी उसका वैसे ही भजन करता हूं। अर्थात भगवान भी सेवा करना चाहते हैं। He also wants to serve his devotees.
लेकिन आप लोग यह मत सोचना कि क्लास अभी समाप्त हो गई, एक श्लोक और बचा उसके बाद ही छोड़ूंगा। ओके, घंटी अभी बजेगी नहीं, तो पंद्रह मिनट के बाद घंटी बजेगी। सो नेक्स्ट वन, बहुत छोटा सा श्लोक है, जल्दी से हो जाएगा। प्रबुद्ध कर्म देवेना त्रयोविंशतिको गणः प्रेरितो जनयत् स्वाभिर्मात्रभिरधिपुरुषम्।
प्रबुद्धकर्मा देवेन त्रयोविंशतिको।
ना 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 ना, प्रबुद्ध कर्मा देवेन न है, प्रबुद्ध कर्मा देवेना त्रयोविंशतिको गणा गणः प्रेरितो जनयत् स्वाभिर्मात्रभिरधिपुरुषम्।
प्रबुद्धकर्मा दैवेन त्रयोविंशतिको गणः प्रेरितो जनयत् स्वाभिर्मात्राभिरधिपुरुषम्।
जब परम पुरुष की इच्छा से तेईस प्रमुख तत्वों को सक्रिय बना दिया गया तो भगवान का विराट विश्वरूप शरीर प्रकट हुआ। बहुत सिंपल है। कहा ज्ञान है? प्रबुद्ध कर्मा, जागृत क्रिया शक्ति जिनकी थी ऐसे त्रयोविंशतिकः गणा, महाभूत आदि तेईस तत्व समूह ने दैवेना ईश्वर के द्वारा प्रेरित होकर के, प्रेरित मतलब परिचालित होकर के, एक्टिवेट होकर, स्वभी मात्रा भी, स्व मतलब अपने, मात्रा मतलब अंशों के द्वारा, अपने अंशों द्वारा अधिपुरुषम अजनयत, विराट देह को उत्पादित किया, जो भगवान का विराट देह कहा जाता था, दूसरे स्कंद में सुना था, वही है। प्रबुद्ध कर्म दैवीना, अपने जिनका कर्म प्रबुद्ध हो गया था, दैवीना अर्थात भगवान के द्वारा, त्रयोविंशति को गणा, तेईस जो तत्व थे उन्होंने प्रेरितो जनयत स्वाभीर, भगवान के द्वारा प्रेरित होकर के जनयन मतलब प्रकट किया। कैसे प्रकट किया? स्वाभी मात्र भी, अपने अंशों के द्वारा किसको प्रकट किया? अधिपुरुष अर्थात विराट रूप को प्रकट किया। स्वाभाविक सी बात है कि अधिपुरुष शब्द का अर्थ भगवान नहीं हो सकता है, क्योंकि भगवान की प्रेरणा से प्रकट हुआ। भगवान की प्रेरणा से तत्वों के द्वारा भगवान नहीं प्रकट हो सकते हैं। तो यहाँ अधिपुरुष का अर्थ है विराट। इस जगत की वस्तुओं को देख करके, लोक लोकांतर को देख करके ये धारणा की जाती है कि भगवान है, जबकि वह भगवान नहीं है, उसी को विराट कहते हैं। तात्पर्य, विराट रूप या विश्व रूप जिसकी निर्विशेषवादी बहुत बड़ाई करते हैं, वह भगवान का नित्य रूप नहीं है, वह भौतिक रूप है। यह भगवान की परम इच्छा द्वारा भौतिक सृष्टि के अवयवों के बाद प्रकट किया जाता है। भगवान कृष्ण ने अर्जुन को यह विराट या विश्वरूप निर्विशेषवादियों को यह विश्वास दिलाने के लिए दिखलाया कि वे ही आदि भगवान हैं। कृष्ण ने विराट रूप प्रकट किया था, ऐसा नहीं है कि विराट रूप द्वारा कृष्ण प्रकट हुए, इसलिए विराट रूप भगवान द्वारा वैकुंठ में प्रकट किया गया नित्य रूप नहीं है। स्पष्ट है, यह भगवान का भौतिक प्राकट्य है। भौतिक तत्वों में धारणा की जाती है कि भगवान है। यहाँ प्रभुपाद जी विराट रूप और विश्व रूप को एक ले रहे हैं, ये बात है, इट्स ओके। नव जिज्ञासियों के लिए मंदिर का अर्चा विग्रह भगवान का ऐसा ही प्राकट्य है। तो अब एक प्रश्न होगा कि भाई की क्या क्या भगवान का विग्रह विराट रूप है? किंतु भगवान के विराट तथा अर्चा रूप भौतिक होने पर भी उनके नित्य रूप से अभिन्न है। थोड़ा समझने का प्रयास कीजिए, यहाँ एक बहुत गलत धारणा हो सकती है प्रभुपाद की इस लाइन को समझ करके। ठीक समझिए, देखिए विराट रूप जो है उसमें भोग नहीं लगता है।
जितने भी चौदह भुवन हैं उनमें धारणा की जाती कि पाताल मेतस्व ही पादमूलम, और वो इसलिए की जाती कि जिसका चित्त बहुत अधिक भौतिकतावादी से, भौतिकतावाद से युक्त है, वह भगवान के दिव्य स्वरूप की धारणा नहीं कर सकता। तो वहां वो धारणा कर रहा है कि ये पाताल लोक जो है भगवान का चरण है। लेकिन भगवान का विग्रह क्या है? भगवान का विग्रह भौतिक तत्व लग जैसा रहा है, लेकिन भगवान से अभिन्न है। प्रतिमा नहीं तुम्ही साक्षात ब्रजेंद्र नंदन, ये शब्द है। तो केवल एक साम्यता बिठाने के लिए कि भाई इस जगत में जैसे भौतिक तत्वों के द्वारा भगवान का विग्रह रचा जाता है, उस तरह से मतलब एक दृष्टांत बिठा करके प्रभुपाद कह रहे हैं, नहीं तो विराट रूप इज नॉट विग्रह, श्री विग्रह इज नॉट विराट रूप। कुछ समझा पा रहा हूं कि नहीं? केवल इतनी बात समझाने के लिए कि भाई क्योंकि हम भगवान के चिन्मय स्वरूप को भी नहीं देख सकते हैं, इसलिए भगवान भौतिक तत्वों में आविर्भूत होकर के हमारी सेवा को स्वीकार करते हैं। लेकिन वहां पे ये जो विग्रह की सेवा है, ये भगवान की भक्ति, शुद्ध भक्ति का एक महान अंग है। श्री विग्रह श्रद्धाय सेवन। प्रभुपाद जी विग्रहों से सीधे बात करते थे और अन्य भक्त भी ऐसे हुए हैं जिनको विग्रहों ने सीधे बात करी है, जैसे गोपाल जी, जैसे मदन मोहन जी, गोविंद जी, यह साक्षात भगवान है, राधा रमन जी। तो ये सारी बात समझना होगा कि ये देख, ये केवल भौतिक तत्व में भगवान प्रकट हुए हैं, लेकिन यह नहीं सोचना चाहिए कि ये विराट रूप है। विराट रूप काल्पनिक है, लेकिन भगवान का श्री विग्रह जो है वह पूरी तरह से चिन्मय तत्व है। हमको लग रहा है कि वो भौतिक है, नहीं तो बात कैसे करता है? कहीं लिखा है कि विराट रूप भगवान से किसी से बात करता है? नहीं, बात नहीं करता है, लेकिन पूरी तरह से चिन्मय है। नहीं तो फिर ये बताइए कि विराट, जब विराट की धारणा की जाती है तो कपड़ा पहना जाता है, उन्हें भोग लगाया जाता है, कुछ नहीं किया जाता है। लेकिन यहाँ सीधे भगवान को भोग लगाते हैं, भगवान की सेवा करते हैं। बस इतनी बात समझाने के लिए कि भाई जैसे विराट रूप एक भौतिक रूप है, उसमें धारणा की जा रही है कि भगवान है, उसी तरह से यद्यपि भगव-, क्योंकि नवदीक्षित व्यक्ति भगवान को सीधे नहीं देख सकता है, इसलिए भगवान भौतिक तत्व में प्रकट हो जाते हैं। लेकिन समझने का प्रयास कीजिए, वो विग्रह साक्षात भगवान है। ये थोड़ा समझने का प्रयास कीजिए। कितनी एक, एक साम्यता उठा रहे हैं प्रभुपाद जी, ये प्रभुपाद नहीं कह रहे हैं कि विराट रूप जो है वही भगवान का विग्रह है, ये, ये गलत हो जाएगा। नित्य रूप से पूर्णतः अभिन्न है भगवान का विग्रह। जैसे कि आप देखो कि वो जब हमने कहानी सुनी थी ना गोपाल की ना, गोपाल मत, साक्षी गोपाल, तो साक्षी गोपाल को वह ब्राह्मण कहता है कि चलिए आपने वादा किया था कि आप साक्षी बनेंगे, तो कहता है अरे मैं तो डीटी हूँ, मैं तो विग्रह हूँ, मैं, मैं कैसे चल सकता हूँ? तो कहते हैं जब आप बोल सकते हैं तो आप चल भी सकते हैं। तो ऐसे कभी क्या विराट रूप अपने उपासकों की से बातचीत करता है? ऐसा नहीं है। तो भगवान एक व्यक्ति के रूप में है। Wherever Krishna is people will come. तो ये बात समझ लेना चाहिए कि भगवान का जो श्री विग्रह है वो पूरी तरह से दिव्य है। जगन्नाथ जी को देखने के लिए जो व्यक्ति जाता है पुरी में, वह विराट रूप को देखने नहीं जा रहा है, वो साक्षात भगवान को देखने जा रहा है। chaitanya charitamrata में वर्णन है कि ईश्वर को देखने जा रहे थे महाप्रभु।
विराट रूप देखने नहीं जा रहे थे। विराट रूप की धारणा आपने दूसरे स्कंद में पढ़ा था, देखिए अब क्रम से पढ़ने का फायदा होता है। विराट रूप की धारणा करता है, बाद में उसका जब चित्त पवित्र हो जाता है तो वह सूक्ष्म धारणा करता है, फिर और पवित्र हो जाता है तो परमात्मा को अपने हृदय में देखने का प्रयास करता है, लेकिन श्री विग्रह की सेवा अंत तक करता है, वह चेंज नहीं करता है। हाँ, वह उनकी दिव्यता को और अधिक अनुभव कर पाता है। जैसे जैसे वो शुद्ध होता जाता है वैसे वैसे अनुभव करने लगता है कि कैसे श्री विग्रह साक्षात भगवान हैं। वो हैं भगवान, वो हम समझ नहीं पा रहे हैं, चेंज नहीं करता है अपना ऑब्जेक्ट। कुछ पूछ रहे थे पूछ लीजिए।
Hare Krishna प्रभु जी। प्रभु जी ये सेंटेंस में जो नवदीक्षित जो शब्द प्रभुपाद जी ने यूज किए, नवदीक्षित, हाँ, तो पर एक्सपीरियंस डिवोटी होने के लिए क्या करेंगे फिर उसके बाद?
मीन्स न्यू डिवोटी, हाँ भक्ति करेंगे। देखिए नाम, हरिनाम, हरिनाम की दिव्यता, भगवान के रूप की दिव्यता, भगवान के गुणों की दिव्यता, भगवान की लीला की दिव्यता सब प्रकाशित कर देता है। तो नाम जप करते करते जैसे जैसे हमारी अविद्या नष्ट होती जाती है वैसे वैसे व्यक्ति अनुभव कर पाएगा कि भगवान साक्षात यहाँ पे खड़े हैं। जितनी इतनी भक्ति बढ़ेगी, भक्त्या माम अभिजानाति यावान यश्चास्मि तत्वतः, भक्ति के अंदर बात भक्ति करके से क्रमे क्रमे से ही भक्त होइबे उत्तम, भक्ति करते करते ही व्यक्ति आगे प्रगति कर पाता है।
अम, प्रभु जी और एक प्रश्न है कि, अम, जो आपने बोले भक्तों की जो दुख है वो भगवान द्वारा आर्टिफिशियल दिया हुआ है, पर जो मतलब उसका एक्सपीरियंस है वो बहुत, अ, प्रबल होता है।
यस,
और
प्रबल होता है, उसके लिए जो आवश्यक है वो करता भी है। मान लीजिए किसी को बुखार हो गया तो ऐसा नहीं कि भगवान आर्टिफिशियल बुखार दे रहे हैं तो हम दवा नहीं लेंगे। पॉइंट इज दैट ये मेरे कर्म के अनुसार नहीं है, भगवान सुख दुख दे रहे हैं मेरे अपराध की वजह से या जो भी कारण से, इसको व्यक्ति सहन कर लेता है, भगवान से कंप्लेन नहीं करता। और इसका अर्थ यह नहीं कि दवा नहीं लगा। मैंने यही प्रश्न महाराज से पूछा, परम पूज्य वृंदावन चंद्र महाराज से, कि महाराज जब हम सुनते हैं कि जो भक्त भ-, अपने दुख को भगवान की कृपा मानता है तो फिर वो भगवान के धाम जाने के योग्य हो जाता है, तो जब हम कृपा मान रहे हैं तो दवा क्यों लेंगे? तो देखिए महाराज ने बड़ा अच्छी बात कही कि देखिए कृपा है भगवान की, यह आप अपने मतलब ये आपका मानसिक दृष्टिकोण है, व्यवहार में आप दवा लेते हैं। व्यवहार मतलब प्रैक्टिकल, प्रैक्टिकल में आप दवा लेते हैं, क्योंकि अगर आप बीमार पड़े रहोगे तो आप भगवान का भजन क्या कैसे करोगे। लेकिन इतना बात भक्त जानता है कि ये जो मेरे जीवन में कष्ट आया है वो आया बहुत कम है। जैसे मान लीजिए कि उंगली किसी की कट गई, अब उंगली कट गई तो वो सोचता है कि अरे मेरी तो गर्दन ही कट जानी चाहिए थी, बचा केवल, केवल उंगली हल्की सी कट गई, तो उंगली जो कट गई तो वहां बैंडेड तो लगाएगा ही ना। लेकिन भगवान से कंप्लेन नहीं करना बैठेगा कि मैं जब कर रहा हूं मेरी उंगली काट दी आपने। I think this clear.
कृष्ण को टॉप मोस्ट प्रायोरिटी कैसे बनाएं? देखिए, इस जीवन में हम किसी को भी प्रायोरिटाइज करते हैं उसके गुणों के बारे में सुन करके। इस चीज़ से हमको लाभ होगा, इस चीज़ से हमको लाभ होगा, ये जब खूब सुनते हैं तो वो वो वस्तु या व्यक्ति या कोई कार्य हमारे लिए प्रायोरिटी हो जाता है। सिंपल, जितना सुनेंगे उतना अधिक प्रायोरिटी बन हो जाएगी। फिर से प्रश्न किया जा रहा है, क्या देह से आत्मा छोड़ते हैं वे तुरंत विद इन अ सेकेंड दूसरे में, दूसरे देह में प्रवेश नहीं करती है? देखिए, ज़्यादा डिटेल के बारे में प्रभुपाद ने कहा नहीं है, कुछ क्लियर नहीं हो रहा है कि आत्मा तुरंत प्रवेश करती है कि नहीं करती है। आप वैकुंठ जाने के बारे में सोचो। ये भी, ये भी इसका अंडरस्टैंडिंग हो सकती है कि माँ के गर्भ में चली जाती है और वो वहाँ छः महीने सोता है। I, I will just keep quiet on that. अभी हम जो पढ़ रहे हैं उससे ऐसा लग रहा है सृष्टि की साइकिल के बीच से जान रहे हैं, बद्ध जीव कर्मों को भोगने के लिए वापस आ रहा है, पर जब फर्स्ट टाइम भगवान ने सृष्टि की होगी तब क्यों भेजा था दुखालय में अपने प्रिय जीव को? हमारे प्रिय जीव, भगवान सृष्टि फर्स्ट टाइम नहीं करते, अनादिकाल से चल रही है मेरे प्रिय जीव। <laughs> समझ में आपको मेरी प्रिय आत्माओं, अनादिकाल से सृष्टि चल रही है और हम, हम लोग अनादिकाल से बड़बुक, बड़बुक पर, बड़बुक बोलते हैं ना, बड़बुक पना कर रहे हैं, बेवकूफ़ी कर रहे हैं, बार बार जीव इसी को सेलेक्ट कर लेते हैं। तो फर्स्ट टाइम वाली बात नहीं है जी। तो मैं कोई फर्स्ट टाइम वाला कौन सा time? There is no first time for सृष्टि। सृष्टि इज साइक्लिक एंड इटर्नल। ये जीव ने ऐसा क्या किया जिससे उनको दुखालय में आना पड़ा? आना पड़ा नहीं बेटा, यहीं पड़ा हुआ है। <laughs> हम लोग यही तो लिखा है प्रभुपाद ने, हम लोग कहीं बाहर से नहीं आ रहे हैं, यहीं से रिसाइकिल हो रहा है। <laughs> Recycle, recycle, this good word, recycle. कचरे फेंक देते हैं, कचरे को फिर रिसाइकिल करके वापस ला जाते हैं। उसी तरह से हम लोग यहाँ पे पड़े हुए हैं। We are, we are recycled जीवस। अर्चा रूप भौतिक होने पर मीन्स इन तात्पर्य लास्ट लाइन। देखिए, अर्चा रूप भौतिक लगता है, वह भौतिक है नहीं। अगर कोई भौतिक रूप होता तो ये ग्लास भी आपका भोग स्वीकार कर लेगा, पानी डालो उसे स्वीकार कर लिया, ऐसा होता है? नहीं कर सकता। भ-, शास्त्र के अनुसार जब भगवान का विग्रह होता है तो भगवान के ग्यारहवें स्क-, ग्यारहवें स्कंद में डीटी वर्शिप का चैप्टर है, वहां देख लीजिएगा। वहां पे लिखा है कि आठ तत्वों में भगवान के रूप को वो केरा जाता है, जल में, अग्नि में, मन में, पत्थर में, पेंट में, लकड़ी में, ऐसे करके आठ तत्व बताए गए, मणि में। तो वहाँ भगवान उस सेवा को स्वीकार करते हैं। ऐसा नहीं कि आप, अ, किसी हीरोइन का फोटो बना देंगे और कहेंगे ये, चलो मेरा ये, ये, यही, यही भगवान है और स्वीकार कर लेंगे। नहीं, जैसा रूप भगवान का शास्त्र में वर्णित है वैसा जब वहाँ पे रखा जाता है तब भगवान स्वीकार करते हैं। सीधी सी बात है, शास्त्र का धार है। ओके, तो अगर भौतिक रूप होता तो भोजन क्यों स्वीकार करते? और भोजन को स्वीकार करके अगर भगवान भोजन स्वीकार नहीं करते हैं तो उस प्रसाद को ग्रहण करके लोगों की बुद्धि क्यों चेंज हो रही है? ठीक है, I hope this is clear. So will discuss tomorrow further. Shrimad bhagavatam की जय, Srila Prabhupada की जय, निताई गौर प्रेमानंदे।